आज हम लोग बनाएँगे मसालेदार karele और वो भी एकदम डिफरेंट स्टाइल में। तो देखिए कितने बढ़िया karele बनकर तैयार हुए हैं और इसको मैंने बनाया जो नॉर्मल हम लोग राजमा मसाला, छोला राजमा मसाला जो घर में बनाते हैं ना मटर पनीर के लिए, उसी मसाले से जो है थोड़ा सा आप बचा के रख लो या ज़्यादा बना के प्रिपेयर कर लो, उससे हम बनाएँगे ये वाले karele. तो इसके लिए क्या किया, मैंने 250 ग्राम karele लिए हैं और उसको ऊपर नीचे से थोड़ा थोड़ा काट लेंगे और बीच से एक चीरा लगा देंगे और karele का छिलका हमें बिल्कुल भी नहीं उतारना है। और इसको चेक करते जाएँगे कि बीच में जो है आ, कोई मोटे मोटे दाने तो नहीं है, मतलब बीजे मोटे वाले तो नहीं है, मोटे बीजे होंगे तो हम लोग इसको निकाल देंगे। बस इसी तरीके से पूरा हमको काट के सारे करेलों को तैयार कर लेना है। तो मैंने इसमें थोड़े छोटे साइज़ के karele लिए हैं, आप चाहें तो थोड़े मीडियम वाले भी ले सकते हैं, पर बड़े karele लेंगे तो उसमें बीजे वगैरह ज़्यादा होते हैं, तो आप लोग बड़े karele प्रेफर मत करिएगा। तो ये देखिए ये सारे karele मैं काट के तैयार कर रही हूँ। इसी तरीके से आप लोग को भी करना है। और थोड़े थोड़े बीजे हैं मेरे karele में, उसको भी मैं निकालती जा रही हूँ। देखिए साथ के साथ निकाल लेंगे तो दिक्कत नहीं होगी ज़्यादा। और ये karele मैंने पहले से ही वॉश कर लिए थे और वॉश करने के बाद ही मैं इनको काट रही हूँ। तो एक एक करके सारे चेक करते जाएँगे। किसी किसी karele में लाल बीज होते हैं वो भी आप निकाल दीजिएगा और जो मोटे बीज होते हैं वो भी निकाल दीजिएगा। और कोई कोई karele सॉफ्ट रहते हैं वो तो होते ही बढ़िया है। तो इस तरीके से सारे karele काट के तैयार कर लेने बीच से चीरा लगा के। तो जो हम लोग घर में मटर पनीर के लिए मसाला तैयार करते हैं मिक्सी में पीस के छोले के लिए, राजमा के लिए, उसी से ये बनाएँगे। और बहुत ही बढ़िया साइड डिश के तौर पर भी आप इसको सर्व कर सकते हैं और नॉर्मल रोटी के साथ भी आप लोग इसको सर्व कर सकते हैं। तो देखिए मैंने सारे karele काट कर तैयार कर लिए हैं। तो अब क्या करेंगे, इसको हमको फ्राई करना है। तो कढ़ाई में मैंने तेल गरम करने को पहले रख दिए थे। तो मैंने इसमें जो किया है सरसों का तेल का यूज़ किया। सरसों के तेल में karele बहुत ही बढ़िया बनकर होते हैं। तो ये जो है तेल जो है हमारा बढ़िया गर्म हो गया था। तो मैंने इसमें अब ये सारे karele डाल दिए। देखिए 8 से 10 karele थे, एक ही बार में सब आ गए हैं। अगर आप ज़्यादा बनाएँगे तो आपको 2-3 बार में करके इसको फ्राई करना पड़ेगा। मैंने सिर्फ 8-10 ये पाव भर के karele हैं मैंने बनाए हैं ये। तो अब इसको धीरे धीरे करके अलट पलट के फ्राई करेंगे। और फ्लेम जो है आपको स्लो बिल्कुल भी नहीं करनी है, आप इसको मीडियम से हाई फ्लेम पे बना सकते हैं। तो इस तरीके से पलट पलट के हम लोग को इसका जो है मैरून कलर, जैसे रेड सा कलर आता है ना, इसको अच्छे से फ्राई, जैसे हम लोग भिंडी वगैरह फ्राई करते हैं, आलू वगैरह फ्राई करते हैं, उसी तरीके से जो हम लोग उसको फ्राई करना है। ऐसे पलट पलट कर इसको फ्राई करते रहेंगे। और ये भी ध्यान देना है कि जल भी ना जाए हमारे karele. अच्छा सा गोल्डन कलर आ जाएगा, फिर हम लोग इसको निकाल लेंगे।
बहुत ही बढ़िया और टेस्टी karele बनकर ये रेडी होते हैं। तो देखिए karele हमारे फ्राई हो रहे हैं। तो ये अभी मैं दिखाती हूँ कि हमें किस तरह का कलर चाहिए। देखिए जिस तरीके का ये बीच में मैं आपको करेला दिखा रही हूँ ना, इसमें कलर बढ़िया सा आ गया है। तो इसी तरीके से सारे karele आपको फ्राई करके तैयार करने हैं। तो ऐसे ही अलट पलट के इसको फ्राई करते रहेंगे। और इस समय मार्केट में karele बहुत ही बढ़िया आ रहे हैं, तो आप लोग इसको बनाइए और एंजॉय करिए। तो अब जो है हमारे karele बिल्कुल ही ज़्यादा अच्छे से फ्राई हो गए हैं। तो अब हम लोग इसको निकाल लेंगे एक प्लेट में, गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। तो ये सारे karele मैं एक प्लेट में निकाल लेती हूँ। देखिए चटपटे स्वाद वाले बिल्कुल karele बनकर हमारे रेडी होंगे। तो देखिए अब क्या करेंगे, इन करेलों को हम लोग ठंडा होने देंगे। जब बिल्कुल कम्प्लीटली ठंडे हो जाएँगे तब हम लोग इसमें मसाला भरेंगे। तो मसाला देखिए जैसे मैंने आपको पहले बताया था, जैसे राजमा वगैरह के लिए मसाला तैयार करते हैं ना, तो उसी तरीके से राजमा, छोले, मटर पनीर या आलू मटर की सब्ज़ी जैसे हम लोग बनाते हैं उसके लिए मसाला तैयार करते हैं, बस उसी तरीके का मसाला हमको तैयार करके रेडी करना है और इससे ही हम लोग जो है अपने karele बनाएँगे। तो karele मेरे कम्प्लीटली ठंडे हो गए हैं। तो अब इसको है इस मसाले से फिल कर लेते हैं। बहुत ही थोड़ी क्वांटिटी में डलता है मसाला, लेकिन फिर भी इसका जो है टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है karele के अंदर। तो देखिए मैं इसमें भर ले रही हूँ और सारे karele भरकर मैं इसी तरीके से तैयार कर लूँगी। बहुत ज़्यादा नहीं भरिएगा, जितना इसके अंदर आ जाए और करेला हमारा बंद भी हो जाए, बस उस हिसाब से आपको भरना है। और इस तरीके से आप karele बनाएँगे ना तो karele कड़वे भी बिल्कुल नहीं लगेंगे, बहुत ही अच्छा टेस्ट होता है इसका, बिल्कुल भी कड़वे नहीं लगते हैं। आप इसको बच्चों को भी खिला सकते हैं। तो देखिए ये हमारे karele बनकर रेडी हो रहे हैं, ये फिलिंग हो रही है इसके अंदर। फ्रेंड्स जो लोग भी मेरे चैनल को नए लोग देख रहे हैं वो लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ लाइक करिए और लाइक करने के बाद जो है आप बताइए कि मुझे कैसे लग रहे हैं, तो कमेंट करिए karele कैसे लगे आपको, मेरी वीडियो कैसी लग रही है, और बना के आप अपना फीडबैक भी दीजिएगा हमको। तो ये सारे karele बनकर रेडी हो रहे हैं। सब्सक्राइब करने के लिए आप लोग बेल का बटन दबा दीजिएगा। बेल का बटन दबाने से ये होगा कि मेरी आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहेंगी। तो ये अब लास्ट करेला है, इसको भी मैंने भरकर रेडी कर लिया है। देखिए तो अब ये सारे karele फिल हो गए हैं। तो अब क्या करेंगे, गैस की तरफ चलेंगे। गैस पर मैंने एक कढ़ाई रख दी है और कढ़ाई को मैंने गैस जो है ऑन कर दिया है और उसमें थोड़ा सा मैं ऑयल डाल दूंगी। मैं आधी कलची के करीब ऑयल डाल रही हूँ। ये वही ऑयल है जिसमें कि मैंने karele फ्राई किए थे, दूसरा आपको ऑयल नहीं लेना है। तो ये karele के लिए इस तरह का जो ऑयल है इस तरीके से यूज़ भी हो जाएगा, क्योंकि karele वाला ऑयल थोड़ा कड़वा हो जाता है ना, तो वो इसी में यूज़ होगा। तो अब जो है ऑयल थोड़ा गर्म हो गया था तो मैं गैस का फ्लेम स्लो कर दूंगी बिल्कुल, और फिर सारे karele इसमें एक एक करके डाल देंगे।
और इस समय आपको फ्लेम बिल्कुल भी हाई नहीं करना है। अब सारा जो है karele को हम लोग को लो फ्लेम पे ही बनाना है। तो बस अब इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे ऑयल के साथ। और क्या करेंगे, इसमें जो बेसिक सूखे मसाले होते हैं ना, हम लोग सब्जियों में डालते हैं, धनिया, मिर्चा, हल्दी, नमक, खटाई, ये सब थोड़ा-थोड़ा करके डाल देंगे, क्योंकि मसाले में तो ये सब मसाले थे नहीं। karele के जो मसाला बनाया था ना वो पिसा वाला, उसमें तो सब मसाले थे, लेकिन जो karele हम लोगों ने फ्राई किए उसमें कोई भी मसाला नहीं डाला था। तो ऊपर से हम लोग ये सारे मसाले डाल देंगे। दो मिनट के बाद थोड़ा सा इसको ढक के रख देंगे। तो देखिए दो तीन मिनट के बाद मैं इसको खेल लूँ। ज़्यादा इसको पकाने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगेगा, क्योंकि karele हमारे तले हुए हैं और मसाला भी हमारा फ्राई किया हुआ पहले से। बस दो से तीन मिनट के अंदर ही ये रेडी हो जाएंगे। अब सारे मसाले डाल देंगे इसके अंदर जो मैंने अभी बताया था आपको। दाल चावल के साथ भी ये karele बहुत ही टेस्टी लगते हैं, तो आप लोग इसको बनाइएगा और एंजॉय करिएगा, बहुत ही बढ़िया लगते हैं karele ये। और शायद आप लोगों ने बनाए भी नहीं होंगे इस तरह के karele कभी, तो आप लोग बनाइए और इसको एंजॉय करिए। तो देखिए सारे मसाले मैंने इसमें डाल दिए हैं और सबको अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो बस ये karele बनकर हमारे बिल्कुल रेडी हैं। और इस तरह से सारे मसाले की कोटिंग जो है इन पे आ जानी चाहिए। तो फ्रेंड्स, मेरी मेहनत आपको ज़रा सी भी अच्छी लग रही हो, जिस तरह से मैं आपको रेसिपीज़ बना के प्रेजेंट कर रही हूँ, तो प्लीज़ मेरी वीडियोस को लाइक कर दीजिए। तो ये रेसिपी बनकर मेरे बिल्कुल ही रेडी हो गई है। मेरी रेसिपीज़ को फ्रेंड्स शेयर भी करिए। तो ये देखिए बिल्कुल मज़ेदार karele चटपटे हमारे बनकर रेडी हैं। मैं मिलूंगी आपसे अगली वीडियो में किसी अगले रेसिपी के साथ। Until then bye.